तो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है YASHU, mister YASHU hacker YouTube channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड, इस वीडियो में बनाने वाले हैं एक Submersible Pump या water pump जिसे आप कह सकते हो। तो वीडियो को कंप्लीट देखना जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। फ्रेंड्स, ये मैं ले लिया एक पीवीसी पाइप और एक मोटर ले लिया। इसका साइज़ मैंने आपको दिखा दिया है, तो आपको इस टाइप से इसको कट कर लेना है। मैं इसी में ही मैं पूरा water pump बनाऊंगा। तो देख सकते हो यहाँ पर मैं निशान लगा रहा हूँ ताकि मैं इसके लिए एक पीस कट कर सकूँ जिसमें हमारी मोटर का शाफ्ट फिक्स फिक्स हो सके। तो इसके ये अंदर जाना चाहिए और बिल्कुल टाइट रहना चाहिए। और फ्रेंड, इसको मैं पूरा वाटर प्रूफ बनाऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए ताकि आपको पता चले किस टाइप से ये वाटर प्रूफ बनेगा। तो देख सकते हो इसके बीच में हमें एक होल करना है जिसमें हमारी मोटर की बेयरिंग फिट हो सके। तो इतना बड़ा मैंने होल कर लिया है soldring machine की मदद से और ये इसमें अच्छे से फिट भी हो रही है। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। ये काफ़ी छोटी वीडियो मैं बना रहा हूँ ताकि ताकि आपका समय बचे और पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स, देख सकते हो इसके अंदर हमें एक प्रोपेलर बनाना होगा जिसकी मदद से हम पानी को थ्रो कर सकें। तो यहाँ पर देख सकते हो ये अंदर बिल्कुल रोटेट करना चाहिए फ्रीली एकदम। तो ये देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक पीवीसी पाइप का पीस कट कर लिया है जिससे मैं प्रोपेलर बनाऊँगा। तो आप वीडियो में देखते रहिए। फ्रेंड, इस टाइप से आपको कुछ कट कर लेने प्रोपेलर। देख सकते हो मैंने फ़िलहाल चार कट कर लिए, तो आप इतने कट कर सकते हो। ये मैंने यहाँ पर निशान लगा लिए हैं जिससे मैं इसको सेम डिस्टेंस पर चिपका सकूं। तो फ्रेंड देख सकते हो मैंने फेविक्विक की मदद से इसको चिपका दिया है और इसको थोड़ा बैंड रखना है जिससे ये काफ़ी ईजिली पानी को थ्रो कर पाएगा। तो इस टाइप से मैंने चारों को चिपका लिया। तो फ्रेंड, इसको मैं वाटर प्रूफ बनाने वाला हूँ, तो इसके लिए मैं ये टेप यूज कर रहा हूँ जो पानी फिटिंग में लीकेज रोकने के लिए यूज करते हैं। तो आप देख सकते हो इस टाइप से मैं इस पूरे को कवर कर दूंगा जिसकी मदद से हमारी मोटर वाटर प्रूफ हो जाएगी और हमारी मोटर ख़राब नहीं होगी। तो देख सकते हो मैंने पूरे को कवर कर दिया है। और फ्रेंड, इससे पहले मैंने एक और water pump बनाया था, तो आप चाहें तो उसकी वीडियो भी देख सकते हो, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम किया था और आपको उसकी वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आई थी। देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मोटर के शाफ्ट में भी थोड़ी सी ये लगा दी है जिससे कि ये प्रोपेलर इसमें अच्छे से फिट हो रहा है। फ्रेंड्स, ये मैंने ले लिया एक पेन, तो उसको मैंने थोड़ा सा घिस लिया है जिससे फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इसको थोड़ा तिरछा चिपका सकूँ, जिससे ये और अच्छे से अपना काम कर पाएगा और पानी को और ज़्यादा तेज़ थ्रो कर पाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पर इसको मैं फेविक्विक की मदद से यहाँ पर चिपका लूँगा और यहाँ से लीकेज नहीं करना चाहिए। तो देख सकते हो काफ़ी ईजिली ये चिपक जाएगा। फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और यहाँ पर फ्रेंड्स एक मैंने कैप टाइप में ले लिया है और जिससे कि मैं वाटर का इनपुट यहाँ पर ले सकूँ। तो यहाँ पर आपको बड़ा सा होल कर लेना है, देख सकते हो इस टाइप से, और यहाँ पर इसको चिपका लेना है जिससे पानी ईजिली इसके अंदर आ सके और ये पानी को थ्रो कर सके। तो फ्रेंड्स इसको मैंने फेविक्विक की मदद से चिपका लिया है और पीछे की साइड सब कनेक्शन कर सकते हैं हम। और फ्रेंड्स देख सकते हो मोटर के पीछे की साइड में भी कुछ होल है, तो उसको भी मैं बंद करूँगा, तो वीडियो में आप बने रहिए ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। ये पीछे की साइड में मैंने एक कैप कट कर लिया और इसमें दो खांचे बना लिए जिसकी मदद से ये वायर ईजिली बाहर निकल जाएंगे। और फ्रेंड्स देख सकते हो ये मैंने टेप ले लिए और जितने भी यहाँ पर होल हैं उसके ऊपर मैं ये चिपका दूंगा जिससे कि ये पीछे की साइड से वाटर प्रूफ हो जाए और पानी मोटर के अंदर ना जाए। तो देख सकते हो अब यहाँ पर हम इसको चिपका सकते हैं। तो इसको अच्छे से चिपका लेना जिससे पानी इसके अंदर ना जाए, क्योंकि हमें इस पूरे को पानी के अंदर डबोना है। फ्रेंड्स ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम इसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड इसे चलाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ बारह वोल्ट की एक बैटरी। आप चाहें तो इसको पाँच वोल्ट के चार्जर से भी चला सकते हैं, उसमें इसकी पावर थोड़ी कम हो जाएगी। तो देख सकते हैं मैंने कनेक्शन कर लिया है, तो अब इसकी टेस्टिंग आपको मैं करके दिखा रहा हूँ। और फ्रेंड्स ये पाँच फुट से छः फुट तक ईजिली पानी को फेंक सकता है। तो मैं आपको अलग-अलग कैमरे के एंगल से दिखा रहा हूँ, तो आप देख सकते हो इसकी कितनी ज़्यादा कैपेसिटी है। फ्रेंड्स काफ़ी दूर तक इसने पानी को थ्रो किया और आप जितना हो सके इसका गैप कम रखना प्रोपेलर और इस बॉडी के बीच में, जिससे ये और ज़्यादा प्रेशर बना पाएगा और और ज़्यादा दूर पानी को थ्रो कर पाएगा। और फ्रेंड्स तो देख सकते हो किस टाइप से वर्क कर रहे हैं। और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। Thanks friends.